आज की इस वीडियो में हम आपको UDISE plus DCF data entry को सर्टिफाइड करना सिखाएंगे। UDISE plus DCF data entry को सर्टिफाइड करने से पहले आपको ओवरऑल स्टेटस चेक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं overall status completed all forms है और नॉर्मल स्टेटस है नॉट सर्टिफाइड। तो यहाँ पर हमने सभी सेक्शन को कंप्लीट फिल कर लिया है। आप देख सकते हैं सीरियल नंबर वन से सभी एंट्री कंप्लीट है हमारी। तो स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे जाना है आपको। यहाँ पर सीरियल नंबर 41 पर है डिटेल रिपोर्ट कार्ड डीआरसी और स्कूल रिपोर्ट कार्ड एसआरसी। तो आपको ये दोनों रिपोर्ट डाउनलोड करनी है और उसमें सारी एंट्री को चेक करना है। अगर उसमें किसी भी तरह की कोई मिस्टेक है तो आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। अगर सारी इन्फॉर्मेशन सही है तो उसके बाद ही आपको सर्टिफाइड करना है। तो सर्टिफाइड करने के लिए आपको कंपेरिजन एंड सर्टिफाइड डाटा पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद न्यू पेज ओपन होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है data comparison and critical indicators. तो आपको डाटा को पिछले साल से कंपेयर करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए आपको नीचे आना है। यहाँ पर ऑप्शन है सर्टिफिकेशन मॉड्यूल। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको टिक करना है। उसके बाद डिक्लेयर्ड बाय पर जो भी स्कूल के हेड टीचर हैं या प्रिंसिपल हैं उनको यहाँ पर अपना नाम लिखना है। उसके बाद डेजिग्नेशन और मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद नीचे सर्टिफाइड डाटा पर क्लिक करना है। तो सभी एंट्री बनने के बाद हम सर्टिफाइड डाटा पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर एक मैसेज शो होता है, do you want to certified. तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एक मैसेज शो होता है, school data captures format has been successfully certified. तो यहाँ पर हमारा डाटा सक्सेसफुली सर्टिफाइड हो चुका है। उसके बाद ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद एक थैंक यू मैसेज शो होता है, school data has been certified successfully. उसके बाद आप एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको UDISE को सर्टिफाइड करना है। अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस तरह की यूज़फुल वीडियो हम अपने चैनल पर अपडेट करते रहते हैं। धन्यवाद।